नमस्कार, आप देख रहे हैं nation News. मैं हूं आपके साथ खुशबू सांगवी। बिहार में जो कोरोना का रफ्तार है वो तो कम होता हुआ नजर आ रहा है, लेकिन इसके बावजूद भी जो आंकड़ा है बिहार में वो लगातार आठ सौ हज़ार के आसपास तकरीबन देखा जा रहा है। वहीं आज जो स्वास्थ्य विभाग की तरफ से जो अपडेट जारी किया गया है उसमें बिहार में जो आज टोटल कोरोना के केस है वो सात सौ अंठानवे मिले हैं, जिसमें टॉप तीन ऐसे ज़िले हैं जहां सबसे ज़्यादा कोरोना के मरीज आज पाए गए हैं, जिसमें पटना सबसे पहले पायदान पर है और दूसरे पायदान पे मुजफ्फरपुर और जो तीसरा पायदान वो गया है। यहाँ सबसे ज़्यादा मरीज मिले। आपको बता दें कि जो पटना में है वो 304 मरीज मिले हैं और मुजफ्फरपुर में अंठावन और गया में टोटल उनचालीस मरीज मिले हैं। तो आपको बताते हैं कि जो आज स्वास्थ्य विभाग की तरफ से जो अपडेट जारी किया गया है उसमें क्या कुछ आंकड़े हैं, बिहार के अन्य ज़िले में क्या कुछ स्थिति पाई गई है, पहले हम वो आपको बताते हैं। तो बात सबसे पहले यहाँ अररिया की करेंगे, जहाँ टोटल तैंतीस मरीज मिले हैं। वहीं अगर अरवल में जो मरीजों का आंकड़ा है वो सात पाया गया है। वहीं औरंगाबाद में अगर बात करें तो इक्कीस मरीज मिले हैं, बांका में नौ मरीज मिले हैं, बेगूसराय में छब्बीस, भोजपुर में चार, बक्सर में सात, दरभंगा में चौदह, ईस्ट चंपारण में सोलह, गया में उनचालीस, गोपालगंज में चार, जमुई में नौ, जहानाबाद में अठारह, कैमूर में सात, कटिहार में दस, खगड़िया में दो, किशनगंज में नौ, लखीसराय में तीन, मधेपुरा में चौदह, मधुबनी में चौदह, मुंगेर में चौदह मरीज मिले हैं। वहीं अगर बात करें नालंदा की तो वहां जो कोरोना के केस हैं उसमें पंद्रह मरीज मिले हैं, नवादा में ग्यारह मरीज मिले हैं, पूर्णिया में छब्बीस, रोहतास में सत्रह, समस्तीपुर में पाँच, सारण में इक्कीस, शेखपुरा में छः, सीतामढ़ी में छः, सिवान में दस, सुपौल में तेरह, वैशाली में तीन और वेस्ट चंपारण में जो है टोटल छः मरीज मिले हैं। तो ये था स्वास्थ्य विभाग की तरफ से जो अपडेट जारी किया गया था, जिसमें बिहार में आज जो टोटल कोरोना के केस हैं वो सात सौ अंठानवे मिले हैं। वहीं अगर बिहार में बात कर ले टोटल कोरोना मरीज की तो दो लाख चौबीस हज़ार दो सौ पचहत्तर मरीज अभी शामिल है। वहीं अगर एक्टिव केस की बात कर ले बिहार में तो सात हज़ार पाँच सौ छत्तीस मरीज हैं। वहीं बिहार जो है रिकवरी मामले में सबसे आगे चल रहा है। आपको बता दें कि बिहार का जो रिकवरी रेट है वो छियानवे दशमलव चार सात प्रतिशत है, जो कि किसी अन्य राज्य से दस प्रतिशत ज़्यादा है। तो ऐसे ही तमाम खबरों के लिए बने रहिए nation News के साथ। नमस्कार।